Hello everyone, welcome to arunsacademy. My name is Shubham Kumar. तो आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज का जो सेशन है वो क्लास 9 से रिलेटेड है, जो कि पहला जो आपका सेकेंड टर्म polynomials चैप्टर से कुछ मैंने क्वेश्चन सेट किए हैं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज के इस सेशन को चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आप जैसे पहला क्वेश्चन जो देख रहे हैं <clears throat> यहाँ पे दिया हुआ है, in 2 plus x plus x square the coefficient of x square is. ये आपको पहला क्वेश्चन है। आपको यदि जब आप डेफिनेशन पढ़ रहे होगे पॉलिनोमियल का तो आपने एक चीज गौर किया होगा। क्या गौर किया होगा कि जैसे a प्लस a, या आप ऐसा भी कर सकते हो a naught x, a naught plus a one x plus a two x square plus a three x three, ऐसे हमने इसका डेफिनेशन पढ़ा था ना, ए टू द पावर, ये एक पॉलिनोमियल है। तो मैं कहना चाहता हूं कि ये एक जब पॉलिनोमियल है तो हमने ऑलरेडी ये चीज डिस्कस किया था, ये जो a naught, a one, a two, a three, ये क्या है, एक रियल नंबर है ना, ऑल आर रियल नंबर। और एक चीज हमने डिस्कस किया था, ये जो ए वन, ए टू, ये सब जो है कोफिशिएंट ऑफ एक्स है। ए वन क्या है, कोफिशिएंट ऑफ ए वन है, सॉरी कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्या है, ए वन है। कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर क्या है यहाँ पर, ए टू है। तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्यूब क्या है यहाँ पे, ए थ्री है। उसी तरीके से ये जो आपको पहला क्वेश्चन दिख रहा है, यहाँ पे आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर क्या होगा, यही पूछा गया है ना। तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर हमने अभी क्या डिस्कस किया था कि यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट हमने क्या बोला था, ए, ए टू। तो उसी तरीके से आपको आ, आगे वाला टर्म देखना है ना। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर के आगे क्या टर्म है, वन है ना, तो इसका कोफिशिएंट क्या हो जाएगा, one. Option B is correct. तो समझ में आया होगा उम्मीद करता हूँ। आसान क्वेश्चन है, कोई हार्ड क्वेश्चन नहीं है। उसी तरीके से क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, in pi x square by two upon two plus x plus ten the coefficient of x square is. तो इसमें आपसे पूछा है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, फिर से एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, तो आपको एक्स स्क्वायर के साथ क्या दिख रहा है, देखिए तो एक्स स्क्वायर के साथ आपको क्या दिख रहा है, ये पाई बाई टू ना, तो इसका आंसर क्या होगा, पाई बाई अपॉन टू। कोई डाउट नहीं ना। मैं क्वेश्चन अभी एमसीक्यूज ही करवा रहा हूं, उसी में आपका बहुत सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, क्योंकि आंसर तो सभी क्वेश्चन का आंसर तो आते ही है। तो मैंने option as a option set कर दिया है सारे क्वेश्चन को। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है the value of p x equal to five x minus four x square plus three for x equal to zero. तो ऐसे इक्वेशन को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे? हमें x इक्वल टू जीरो पे पूछा है ना, तो इसका मतलब है कि p इक्वल टू जीरो हमें निकालना है। P जीरो का वैल्यू क्या होगा, तो देखते हैं। P जीरो इसका मतलब है कि x की जगह पे आपको क्या रखना है, जीरो रखना है। तो चलिए देखते हैं फिर, यहाँ पे p जीरो इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका, five multiply zero minus four multiply zero का स्क्वायर प्लस थ्री। ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं ना यहाँ तक। अब देखिए आपको दिख रहा होगा फाइव फाइव मल्टीप्लाई जीरो तो जीरो होता है, माइनस फोर मल्टीप्लाई जीरो जीरो होता है, तो ये ऑल ऑल टोटल तो ये जीरो ही हो जाएगा ना, तो मैं इसको पूरा जीरो ही लिख देता हूँ। <clears throat> ये जीरो और ये प्लस थ्री, तो हमारा आंसर यहां से क्या आएगा, थ्री। तो ऑप्शन ए इज करेक्ट. आसानी क्वेश्चन करवा रहा हूं, अभी पहला पार्ट है इस वीडियो का, सेकंड पार्ट में इससे थोड़ा और हार्ड क्वेश्चन लाएंगे हम लोग, ठीक ना। तो <clears throat> और इस इस जो मैं अभी सेशन करवा रहा हूँ, यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप, आप हमारे टेलीग्राम का जो चैनल है उसको ज्वाइन कर लीजिए, आपको वहाँ से पीडीएफ भी मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फिर उसी टाइप का क्वेश्चन है। इस बार आपको बोला है P2 निकालने, दैट मीन्स कि आपको PT क्या दिया हुआ है, PT हमें दिया हुआ है two plus t plus two t square minus t cube, ठीक है, ये हमें दिया हुआ और हमको निकालने के लिए क्या कहा है, P2। तो P2 निकालेंगे कैसे, t के जगह पे आपको टू रिप्लेस कर देना है, तो two plus two plus two multiply two का होल स्क्वायर माइनस टू का क्यूब। आसान है। ये क्या हो जाएगा, पहले हम लोग ये टू प्लस टू फोर हो जाएगा और यहाँ पे आपका हो जाएगा two multiply four minus eight, ठीक है, और यहाँ से ये फोर प्लस एट माइनस एट, तो ट्वेल्व माइनस एट कितना हो जाएगा आपका, फोर। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा आपका, ऑप्शन ए। चलिए सब सारा क्वेश्चन आसान ही आसान नहीं, पहला सेशन इसलिए मैंने आसानी क्वेश्चन सेट किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं फिर। हाँ ये देखिए, <clears throat> on dividing x cube plus three x square plus three x plus one by five plus two x we get remainder. आपने रिमाइंडर थ्योरम ऑलरेडी पढ़ रखा होगा। तो हम लोग क्या करते हैं, जिससे आपको डिवाइड करना रहता है जिससे आपको ध्यान से सुनिएगा, जिससे आपको डिवाइड करना होता है उसको आप क्या करते हैं, जीरो से इक्वेट कर देते हैं। कि इसका मतलब है कि जो फाइव प्लस टू एक्स आपको दिख रहा है इसको क्या करना होगा, इक्वल टू जीरो करना होगा। और यहां से आपको जो x आएगा ये क्या आएगा आपको, माइनस फाइव अपॉन टू ना। अब यही माइनस फाइव अपॉन टू आपको इस इक्वेशन, जो ये इक्वेशन आपको दिख रहा है इसमें पुट करना है। यहां से ये जब आप इक्वेशन में ये वैल्यू पुट कीजिएगा x का, तो इससे आपको क्या मिलेगा, रिमाइंडर मिलेगा, जो कि हमको फाइंड करना है। तो चलिए देखते हैं, इसको बनाते हैं। हमें इक्वेशन क्या दिया हुआ है, मान लीजिए कि ये इक्वेशन पी एक्स है, तो इसका x cube plus three x square plus three x plus one, ठीक है। हमें निकालना p का value at minus five upon two पे ना। तो चलिए देखते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, माइनस फाइव अपॉन टू का cube plus three multiply minus five upon two का cube sorry square plus three multiply minus five upon two plus one, ठीक है। अब देखिए माइनस फाइव का क्यूब कितना हो जाएगा, minus one twenty five upon eight plus three multiply twenty five upon four plus plus नहीं सॉरी प्लस माइनस माइनस हो जाएगा क्योंकि ये मल्टीप्लाई होगा तो, तो ये fifteen upon two plus one. और थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो minus one by one twenty five upon eight plus one twenty five upon four, sorry one twenty five नहीं seventy five plus seventy five upon four minus fifteen upon two plus one. LCM ले लेते हैं। एलसीएम कितना हो जाएगा, एट ना, तो एट तो minus one two five plus one fifty plus minus four sixty plus eight, ठीक है। तो यहाँ से आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो आपका आ जाएगा डेढ़ one fifty plus one fifty eight और ये माइनस माइनस प्लस तो माइनस ये कितना हो जाएगा one one eighty five upon eight, ठीक है। वन फिफ्टी तो वन एटी फाइव में वन फिफ्टी एट सब्ट्रैक्ट करेंगे कितना बचेगा हमारा, थर्ट फिफ्टीन में एट जाएगा दैट इज सेवन और सेवनटीन में ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ से हमारा आ जाएगा minus twenty seven upon eight. तो ऑप्शन सी इज करेक्ट, ठीक है। आप एक बार देख लीजिएगा अच्छे से इसको, यदि आपको समझ में नहीं आया होगा तो।
क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है पिछले क्वेश्चन के जैसा ही है, तो देखते हैं फिर। एक if x minus two is a factor of x cube minus three x plus five a then the value of a. पिछले क्वेश्चन में हमें रिमाइंडर निकालने बोला गया था, इस, इस क्वेश्चन में हमें क्या निकालने बोल रहा है, ए का वैल्यू। सेम उसी तरीके से करेंगे। ये क्या बोल रहा है, x minus two is a factor ना, तो दैट मीन्स कि x minus two equal to zero करेंगे, जो x का वैल्यू आएगा x इक्वल टू टू, इसको इस इक्वेशन में यदि हम लोग पुट करेंगे इस इक्वेशन में तो हमें a का वैल्यू मिल जाएगा। ठीक है, तो ये जो x इक्वल टू टू जो है इसका जीरोस है, आपने पढ़ा होगा zeros of polynomial, zeros of polynomial, आपने ये पढ़ा होगा जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल, तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है। तो x इक्वल टू टू है जो इसका एक जीरोस है, दैट मीन्स कि x इक्वल टू टू इस इक्वेशन में पुट करेंगे तो हमें इक्वल टू जीरो मिलना चाहिए। तो देखते हैं हमें क्या दिया हुआ, इक्वेशन है x cube minus three x plus five a. तो मैं मान लेता हूं कि ये इक्वेशन पी एक्स है और हमें ये पता है कि x इक्वल टू टू इसका फैक्टर है, तो p, पी टू पे ये हमें जीरो देना चाहिए। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे p two equal to two का cube minus three into two plus five a, P two का वैल्यू हमें क्या पता है जीरो, तो ये क्या हो जाएगा eight minus six plus five a. तो यहां से जो हमारा आएगा zero equal to two plus five a, तो ए इक्वल टू आपका यहां से क्या आ जाएगा माइनस टू अपॉन फाइव। ठीक है, कोई भी डाउट? तो ये जब आपको ऐसा फैक्टर दिया रहा, दिया रहे तो आपको क्या करना है, सिंपली उसको p <clears throat> जो आपका x का वैल्यू आएगा उ-, उस इक्वेशन में आपको पुट करना है और इक्वल टू जीरो कर देना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a polynomial. थोड़ा बताइए क्या होगा इसका आंसर। पहला तो एक्स स्क्वायर एक्स पॉलिनोमियल है, सेकंड अभी रहने देते हैं। थर्ड पॉलिनोमियल दिख रहा है क्या आपको? थर्ड भी पॉलिनोमियल है, फोर्थ भी पॉलिनोमियल है। ये आप बता सकते हो कैसा पॉलिनोमियल ये, बताइए आप कैसा है? क्वाड्रेटिक। कैसा पॉलिनोमियल है? क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। ये कैसा पॉलिनोमियल है आप बता सकते हो? क्यूबिक ना। और ये कैसा पॉलिनोमियल है?
लीनियर। तो एक बात बताइए, ये तीनों तो हम लोग पता चलिए पॉलिनोमियल है, तो ये ऑब्वियस है कि यही पॉलिनोमियल नहीं है, तो ये आंसर इसका बी होगा, ठीक ना, आंसर बी होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे x का जो पावर है हाफ है, जो कि वैलिड नहीं है, तो ऑप्शन बी इज करेक्ट। अब देखिए, the degree of polynomial three x cube minus x to the power four plus five x plus three. Polynomial का डेफिनेशन के साथ हमने ये भी हमने पढ़ा पढ़ा है कि जो डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल क्या होता है, highest power highest power of x index. इसका मतलब कि x का पावर जिस पे हाई हो, मतलब कि इस इक्वेशन में आप देख रहे हो तो सबसे सबसे बड़ा पावर x का कौन सा आपको दिख रहा है, ए, ये थ्री है, ये फोर है, यहाँ पे वन है, वन ही होता है x की पावर, और यहाँ पे तो कोई, तो यहाँ पे आपको इस तीनों नंबर में कौन सा सबसे बड़ा दिख रहा है, फोर ना, तो फोर इसका डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल होगा, ठीक है। अब चलते क्वेश्चन नंबर नाइन में, factorisation of x cube plus one is. तो आप एक बात बताइए, आपको a cube a cube plus b cube का फॉर्मूला पता है, तब ये बहुत आसान होने वाला है। A cube plus b cube का फॉर्मूला होता है a plus b a square minus a b plus b square, यही फॉर्मूला होता है ना। तो अब इस पे इसको पुट कर देते हैं, तो हमें निकालना क्या है, x cube plus one equal to, तो यहाँ पे ए का वैल्यू आपका x है और b का वैल्यू वन है, तो चलिए पुट कर देते हैं। तो x plus one x square minus x plus one, देखिए कौन सा सॉल्यूशन से मैच कर रहा है ये, कौन सा ऑप्शन से मैच कर रहा है ये, ऑप्शन ए से मैच कर रहा है ना, तो ऑप्शन ए ही इसका करेक्ट आंसर है। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर फिर मूव करते हैं। चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन में से एक है। क्वेश्चन है, if x plus two and x minus two are the factor of a x to the power four plus two x plus three minus three x square plus b x minus four, then the value of a b. तो ऑलरेडी हमने एक चीज डिस्कस कर रखा है, फैक्टर्स आपको जब भी दिया रहो दिया रहे तो आप क्या करेंगे, जो भी फैक्टर्स है x प्लस टू उसको क्या करेंगे, इक्वल टू जीरो करेंगे, x minus two equal to zero करेंगे। तो यहाँ से हमें x का वैल्यू क्या मिला, माइनस टू ना, और यहाँ से हमें x का वैल्यू टू मिला। इसका मतलब है जो x का वैल्यू माइनस टू और टू मिला, इस इक्वेशन में यदि हम लोग पुट करते हैं तो इसका वैल्यू कितना आना चाहिए आपको, जीरो आना चाहिए। तो हमें इक्वेशन क्या दिया हुआ है, मान के चलिए मैं इसको px मान लेता हूं, तो px equal to a x to the power four plus two x minus three x square plus b x minus four.
तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। फिर सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे पहला जो वैल्यू हम लोग रखने वाले हैं p minus two equal to a minus two to the power four plus two multiply minus two minus three multiply minus two का whole square plus b minus two minus four, ठीक है। अब देखिए मैंने ऑलरेडी ये चीज बोल दिया कि p minus two equal to zero होगा और p, p का p to the, p two equal to zero होना चाहिए, तो ये ज़ीरो हो जाएगा आपका। तो हमारे यहाँ से a का वैल्यू सिक्सटीन ए हो जाएगा ना, प्लस माइनस फोर माइनस ए, हाँ ठीक है ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका फोर माइनस ट्वेल्व और ये हो जाएगा minus two b minus four, ठीक है। तो हम a और b को एक तरफ रख लेते हैं, तो ये हो जाएगा आपका sixteen a minus sixteen a minus two b equal to ये minus four minus sixteen minus twenty हो जाएगा, तो ये इधर आएगा तो ये ट्वेंटी हो जाएगा ना। ये पहला इक्वेशन आपका आ गया, इक्वेशन वन। उसी तरीके से इक्वेशन टू आपका क्या हो जाएगा, P two that is zero, इस बार क्या पुट करेंगे हम लोग, टू पुट करेंगे, तो a two to the power four plus two into two minus three into two to the power two plus two b minus four, तो zero equal to sixteen a plus four minus twelve plus two b equal minus four. तो एक तरफ कर लेते हैं sixteen a plus two b equal to ये हो जाएगा, ये फोर और ये फोर कैंसिल हो जाएगा आपका, ठीक है। तो हमें हमारे पास बचेगा क्या, माइनस ट्वेल्व दैट इज, तो इधर आएगा तो ट्वेल्व हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा। तो हमें यही दो इक्वेशन सॉल्व करना है, तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो हमारा जो पहला इक्वेशन है sixteen a minus two b equal to twenty और सेकेंड इक्वेशन आपका sixteen a plus two b equal to twelve. तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो ये तो और ये कैंसिल हो जाएगा, तो thirty two a equal to thirty two, तो ए का वैल्यू आपका वन आ जाएगा, ठीक है ना। ए का वैल्यू वन आ गया। आप किसी एक इक्वेशन में पुट कर दीजिए ए का वैल्यू, तो आपको बी का वैल्यू मिल जाएगा। चलिए इक्वेशन टू में हम पुट कर देते हैं, तो sixteen plus two b equal to two या ट्वेल्व सॉरी, तो यहाँ से टू बी इक्वल टू क्या आ जाएगा आपका माइनस फोर, तो b equal to minus two. तो हमें पूछा क्या गया है क्वेश्चन में, ए प्लस बी ना, तो ए प्लस बी कैसे निकालेंगे, तो minus one plus minus two that is minus, क्या हमने कहीं गलती कर दिया इसमें क्या, कहाँ हमने गलती किया आप देखो, ऑप्शन में तो हमारा दिया ही नहीं है कुछ ऐसा। <clears throat> ए का वैल्यू है ये हमारा लगता गलत आया है क्या, चार आठ सोलह, ठीक है सोलह, और यहाँ से हमारा माइनस फोर और यहाँ हमारा यहाँ twelve minus two B minus four, ठीक है sixteen A minus two B equal to sixteen और फोर फोर ट्वेंटी, ठीक है। और ये हमारा हो जाएगा sixteen A plus four minus <clears throat> minus three into two का square that is four twelve, ठीक है। तो sixteen A plus two B, ये प्लस फोर और ये minus four cancel, minus twelve तो वो उधर गया, तो ये हो गया हमारा ट्वेल्व। तो sixteen A plus two B equal to twenty, answer तो सही लग रहा है। तो ये हमारा हो जाएगा यहाँ से thirty two A equal to thirty two, तो ए इक्वल टू वन हमारा आ गया। ए जब वन आ गया हमारा तो सिक्सटीन <clears throat> तो माइनस फोर, तो two B equal to minus two. तो हमसे पूछा then the value of A and B that is minus two and one, तो ये आ जाएगा आपका माइनस वन। मुझे तो सही लग रहा है ये। आप बताइए कमेंट में इसमें क्वेश्चन में गलती कहाँ पर है, और फिर आप मुझे यदि जहाँ पे आपको दिक्कत हुआ आप सॉल्यूशन बताइए कमेंट सेक्शन में। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, क्योंकि मुझे इसका आंसर तो सही लग रहा है। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो का नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी ही मिलेगा। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं अगले नेक्स्ट सेशन में। Thank you, tata, bye bye.